दोस्तों, कल का मॉनिटरी पॉलिसी में रिजर्व बैंक की तरफ से एक बहुत बड़ा चौंकाने वाला एक डिसीजन लिया गया है रिगार्डिंग loan settlement और ये दोस्तों बहुत हेल्प करने वाला है उन बोरोवर को, उन लोन लेने वाले को जिनका पेमेंट बहुत दिन से नहीं हुआ है। और ख़ासकर आपने देखा होगा बहुत दिन से अगर आप पेमेंट नहीं करते हो तो आपका लोन का स्टेटस विलफुल डिफ़ॉल्टर या फिर फ्रॉड बोल के घोषित कर देता है बैंक। और उस सिनेरियो में कहीं ना कहीं आपको भी पता है बैंक चाहे तो आपके ऊपर चार सौ बीसी फ्रॉड का LEGAL ACTION भी ले सकता है अगर विलफुल डिफ़ॉल्टर या फिर फ्रॉड आपके अकाउंट के अगेंस्ट में दिखा रहे तो। तो उसके बारे में आरबीआई ने एक बहुत बड़ा आदेश दे दिया जिससे कस्टमर बहुत दिन से पेमेंट नहीं कर पा रहे उनके लिए सेटलमेंट का एक बहुत बड़ा ऑफर या फिर आप तोहफा दिया है रिजर्व बैंक की तरफ से। पूरा डिटेल्स इस वीडियो में बताऊंगा। सो अगर आप भी बहुत दिन से पेमेंट नहीं कर पा रहे और आप लोन को सेटलमेंट करना चाहते हैं, चाहे आपका कोई भी लोन हो, कोई भी बैंक या फिर एनबीएफसी से लिए हो, वीडियो को जरूर देखिए पूरा ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन के साथ और लिंक और जो भी इन्फॉर्मेशन है डिटेल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूं। वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक बटन को प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही साथ अगर आप चैनल में नए हो, ऐसे ही वीडियो आगे देखना है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन को ऑल कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। दोस्तों कल के डेट में आरबीआई के मॉनिटरी पॉलिसी था और वहाँ पे बहुत सारा information आरबीआई के गवर्नर की तरफ से दिया गया। उसमें से सबसे जो अच्छा जो टॉपिक था वो था दोस्तों loan settlement के बारे में एक पॉलिसी का अनाउंसमेंट हुआ है। और ये दोस्तों loan settlement पॉलिसी का क्या क्या अनाउंसमेंट हुआ ध्यान से सुनिएगा। इसमें बेसिकली जोर दिया गया है उन दोनों अकाउंट को जिनका भी लोन स्टेटस विलफुल डिफॉल्टर या फिर फ्रॉड बोल के लिखा आता है। आपने देखा होगा अगर आप मैक्सिमम टाइम पे मतलब 10 में से 9 कस्टमर ऐसे होंगे जिनका भी लोन एनपीए हो चुका होता तो बैंक जानबूझ के वहाँ पे विलफुल डिफॉल्टर बोल के अपडेट कर देता है। और विलफुल डिफॉल्टर मतलब बैंक ये मान रहा है कि आप जानबूझ के पैसा नहीं दे रहे हो, तो उस सिनेरियो में बैंक चाहे तो आपके ऊपर LEGAL ACTION भी ले सकता है। लेकिन फाइनली दोस्तों रिलीफ देते हुए आरबीआई ने कह दिया कि ऐसा जो भी अकाउंट है जहां पे विलफुल डिफॉल्टर घोषित किया गया बैंक की तरफ से या फिर फ्रॉड, उस सारे कस्टमर को आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ सेटलमेंट कर लो। जी दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ कॉम्प्रोमाइज़ सेटलमेंट मतलब जो आउटस्टैंडिंग है वो बैंक कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करे और कस्टमर को भी कुछ पैसा देके उसको सेटलमेंट करने के लिए ऐसा आदेश दिया गया है। और इसके लिए बैंक को बोला है आप लोग एक फ्रेमवर्क बनाइए। यहाँ पे आरबीआई कोई इंटरवेंस नहीं करेगा। यहाँ पे जो भी मैनेजमेंट है उनके टीम से जो भी ऑफिसर रहेगा हायर रैंक पे, वो लोग मतलब जो है अप्रूवल जैसी दे देगा, आपका लोन तुरंत के तुरंत जो है सेटलमेंट हो जाएगा। दोस्तों इस बार का जो खासियत ये है कि आरबीआई का गवर्नर ने खुद यहाँ पे बताया है और और एक ड्राफ्ट जारी भी किया है, नोटिफिकेशन जारी भी किया है, जिसका official link मैं वीडियो का नीचे आपको दे दूंगा, वहां से आप खुद भी डिटेल्स में पढ़ सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा, सेटलमेंट का जो प्रोसेस होता है आपको ही पता है अनसिक्योर लोन में ज़्यादा होता है, सिक्योर लोन में बहुत कम होता है। लेकिन दोस्तों ये जो फ्रेमवर्क का गाइडलाइन है यहाँ पे कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है कि सिर्फ अनसिक्योर लोन के लिए करें। तो ये एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है, बहुत पॉजिटिव जो है इन्फॉर्मेशन है। सो हो सकता है आने वाला समय में आपका अगर कोई सिक्योर लोन भी है तो हो सकता है आपको सेटलमेंट मिल जाएगी, लेकिन इसके बारे में अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन आया नहीं है। लेकिन मैं इसका official link जो वेबसाइट का आरबीआई के जो फ्रेमवर्क का जो भी official link है वो मैं दे दूंगा, आप, आप भी खुद भी एक बार चेक कर सकते हो। सो जैसे कोई क्लैरिफिकेशन आता है मैं बता दूंगा, लेकिन ये अपने आप में बहुत अच्छी जो है स्टेप है आरबीआई की तरफ से। यहाँ पे बता देना चाहूँगा, आरबीआई ने खुद कहा है कि तीन महीने के अंदर अगर वो मतलब पेमेंट कर रहे हैं तो उसको सेटलमेंट बोल के आप दिखा सकते हो, सेटल बोल के। और अगर तीन महीने से ज़्यादा कोई कस्टमर टाइम अगर आप दे रहे हो तो वहाँ पे सेटलमेंट लिख के नहीं आएगा, वहाँ पे रीस्ट्रक्चर बोल के लिख के आएगा। तो आप समझ सकते हो यहाँ पे रीस्ट्रक्चर का भी सुविधा मिल सकता है। मतलब अगर कोई कस्टमर का विलफुल डिफॉल्टर हो चुका है और वो कस्टमर सेटल करने के लिए तैयार है दो या तीन बार में पेमेंट करने के लिए, तो उसका सेटलमेंट हो जाएगा। और अगर कोई कस्टमर ऐसा पेमेंट नहीं कर पाएगा कि तीन बार में उसको छः महीने, आठ महीने, एक साल लगेगा, तो अगर वहाँ से बैंक अप्रूवल दे देते, उसका बैंक अप्रूवल दे देते, तो उस, उस जगह पे आपका लोन को रिस्ट्रक्चर का भी सुविधा मिल सकता है। सो आप अपना राय मुझे ज़रूर बता सकते हो कि आरबीआई ने जो ये प्रोएक्टिवली जो बोला है, बैंक को आदेश दिया है, क्या इससे बॉरोवर को फ़ायदा मिलेगा? आप मुझे ज़रूर बता सकते हो इस वीडियो का कमेंट सेक्शन में। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।